नमस्ते डियर व्यूअर्स, आज के इस वीडियो में हम लोग 1 मार्क क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं wave motion and velocity of waves के रिगार्डिंग। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, हमारा जो waves and Optics है, ओके, उसके अंदर हमें एक यूनिट पढ़ना है wave motion and velocity of waves. Okay, ये दो अलग-अलग यूनिट्स हैं, Wave Motion और velocity of waves, ठीक है ना। ओके, तो इनके रिगार्डिंग आज हम लोग यहाँ पर टोटल 30 प्लस क्वेश्चंस लिए हैं, 1 मार्क क्वेश्चंस, आंसर्स भी अवेलेबल है, है ना। बस हम लोग थोड़ा-थोड़ा डिस्कस करते हुए जाएँगे और प्लीज़ आप इस पूरे डिस्कशन को देखिएगा ताकि ये चीज़ आपके लिए हेल्पफुल हो सके, ठीक है। आंसर्स का स्क्रीनशॉट ले लीजिए बट एक्सप्लेनेशन को पूरा देखिएगा। तो पहले हम लोगों ने क्वेश्चन लिया है कि व्हाट इज अ वेव। अब आपको पता है वेव एक प्रकार का क्या है, डिस्टर्बेंस है, है ना, जो एक जगह से दूसरे जगह मीडियम में प्रोपागेट करता है ताकि वो एनर्जी को एक जगह से दूसरे जगह कैरी कर सके, है ना, बिना एक्चुअल ट्रांसपोर्ट ऑफ मैटर या मीडियम जो भी है जिसमें वेव प्रोपागेट कर रहा है, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कि when light travels in vacuum phase velocity and group velocity are same. देखिए इस फेज वेलोसिटी को आप वेव वेलोसिटी भी कह सकते हैं ना, क्योंकि वेव वेलोसिटी को ही फेज वेलोसिटी कहा जाता है इस Wave Motion के अंदर। तो ऐसा क्यों, ये हम लोग आगे डिस्कस करेंगे, आगे एक क्वेश्चन लिए हैं इस पर। ओके, तो कह रहा है कि जब लाइट वैक्यूम में ट्रैवल करता है तो फेज वेलोसिटी और ग्रुप वेलोसिटी सेम होता है। ऐसा क्यों होता है ये हमें एक्सप्लेन करना होगा। मेरे प्यारे व्यूअर्स देखिए, इसके लिए पहले तो हमें ये जानना चाहिए कि फेज वेलोसिटी v और ग्रुप वेलोसिटी vg के बीच का रिलेशन है ये। ओके, अब देखो अगर वैक्यूम में लाइट ट्रेवल करेगा तो होगा क्या कि डिफरेंट वेवलेंथ्स की जो लाइट है वो सेम वेलोसिटी, मतलब लाइट की वेलोसिटी से प्रोपेगेट करेगी। इस स्थिति में मेरे प्यारे व्यूअर्स ये जो हिस्सा है dv by D lambda ये कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि आप ऑल द वे वेलोसिटी तो कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट को डिफरेंशिएट करोगे वेवलेंथ के रिस्पेक्ट पर तो वो तो जीरो आएगा वैल्यू, तो ये पूरा हिस्सा क्या होगा, जीरो हो जाएगा। तो v is equal to v मिलेगा हम लोग को। ओके, यही चीज़ यहाँ पर हम लोग इसको प्रूव करके दिखाए हैं। आगे आइए, तीसरा क्वेश्चन क्या है, write 3 points regarding wave velocity. Wave velocity के रिगार्डिंग 3 पॉइंट्स आपको लिखना है। देखिए पहला पॉइंट आप ये लिख सकते हैं कि वेव वेलोसिटी जो है, ओके, वो किसी एक गिवन मीडियम के थ्रू कांस्टेंट हो सकता है। दूसरा, वो मीडियम का जो नेचर है ना वो उसी पर डिपेंड करता है। साथ ही साथ मेरे प्यारे व्यूअर्स वो टाइम और सोर्स पर इंडिपेंडेंट होता है, सोर्स जो उसको प्रोड्यूस कर रहा है और समय। ओके ना, फोर्थ क्वेश्चन हम लोग लिए कि what is plane progressive wave. देखिए मेरे प्यारे व्यूअर्स, ऐसा वेव जो कॉन्टिन्यूसली किसी एक मीडियम में प्रोपगेट कर रहा है, ओके, वो भी सेम डायरेक्शन में, ओके, बिना किसी एम्पलीट्यूड में बदलाव आए हुए, तो उसको हम लोग प्लेन प्रोग्रेसिव वेव कहते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने लिखा है। ओके, नाउ फिफ्थ क्वेश्चन है write the differential equation describing wave motion. Okay, differential equation जो Wave Motion को डिस्क्राइब करता है उसे कुछ इस प्रकार से लिखते हैं, इसे हम लोग क्लासिकल वेव इक्वेशन भी कहते हैं। तो अगर डिफरेंशियल इक्वेशन की जगह आपसे क्लासिकल है ना वेव इक्वेशन के बारे में पूछे तो आप इसी को लिखोगे del square y by del x square is equal to one by v square del square y by del t square. तो ये हमारा पांचवा क्वेश्चन था। आइए छठा क्वेश्चन यहाँ पर लिए हैं हम लोग। सिक्स क्वेश्चन लिए हैं, what is the difference between dispersive and non dispersive medium. ठीक है, देखो dispersive medium non dispersive medium क्या होता है इसकी बात यहाँ पर हो रही है कि भैया दोनों के बीच कुछ डिफरेंसेस यहाँ पर हमें मेंशन करना है। अब चूंकि 1 मार्क क्वेश्चन है तो दो डिफरेंस लिए हैं। देखिए डिस्पर्सिव मीडियम में ऐसा हो सकता है कि जो ग्रुप वेलोसिटी है वो या तो फेज वेलोसिटी से कम हो या ज़्यादा हो, ऐसा हो सकता है। लेकिन नॉन डिस्पर्सिव मीडियम में है ना जो फेज वेलोसिटी है आपका वो ग्रुप वेलोसिटी से इक्वल होगा। ठीक है, दूसरा पॉइंट आपका डिस्पर्सिव मीडियम में जो फेज वेलोसिटी होता है वेव का वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करता है, लेकिन नॉन डिस्पर्सिव मीडियम में जो फेज वेलोसिटी होता है वेव का वो फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड नहीं करता। ये दो, दो पॉइंट्स ऑफ डिफरेंस है आपका dispersive and non dispersive medium के बीच। फिर आपका list out different types of waves, इसका आंसर हम लोग यहाँ नहीं लिखे हैं, आप खुद से देखिए है ना वेव्स के डिफरेंट टाइप्स। ठीक है, अगर आप पार्टिकल्स के वाइब्रेशन के बेसिस पर भी कह सकते हो और जो मीडियम होता है उसके बेसिस पर भी कह सकते हो। अगर आप मीडियम के बेसिस पर कहना चाहेंगे तो आपको मैकेनिकल और नॉन मैकेनिकल वेव्स मिलेंगे, और अगर आप पार्टिकल के वाइब्रेशन को बेसिस बनाना चाहेंगे तो आपको लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स वेव्स मिलेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं। आगे का क्वेश्चन है define intensity of wave. Intensity of wave से आप क्या समझते हैं और उसके एक्सप्रेशन को आपको यहाँ पर लिखना है। ठीक है, ये यहाँ पर एक्सप्रेशन है और ये डेफिनेशन है इसका। I is equal to two pi square by N square A square rho V है। ठीक है, जहां पर आपका आप कह सकते हो एन जो है ये आपका फ्रीक्वेंसी है, ए एम्पलीट्यूड है, रो डेंसिटी और वी जो है आपका वेलोसिटी है वेव का। ठीक है, नाउ फिर क्या है क्वेश्चन, नाइन्थ क्वेश्चन है list out different forms of plane progressive wave equation. देखो प्लेन प्रोग्रेसिव वेव जो है उसका कुछ इक्वेशंस हम लोग डिराइव किए थे, डिस्प्लेसमेंट इक्वेशन है ना, तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म्स हमें देखने को मिली थी, तो उन्हीं डिफरेंट फॉर्म्स को यहाँ पर मेंशन करने की बात की गई है। ये पहला फॉर्म, ये दूसरा, ये आपका तीसरा और ये चौथा, चार फॉर्म्स यहाँ पर हम लोग मेंशन किए हैं। ठीक है, आप कह सकते हैं ये कॉम्प्लेक्स फॉर्म है। ठीक है ना, आइए आगे चलते हैं। टेंथ क्वेश्चन है आपका कि if energy of wave is इतना, ओके, किसी एक गिवन वेव का एनर्जी अगर इतना है one by two rho d x, okay, A square omega square and unit area is d x, okay, किसी मीडियम की बात हो रही है, मीडियम का अगर यूनिट एरिया अगर डी एक्स है तो हमें एनर्जी डेंसिटी पता करना है। नाउ इलेवेंथ क्वेश्चन हम लोग लिए हैं, what does travelling wave carry, okay, alone along, okay, जो ट्रैवलिंग वेव है अगर वो किसी मीडियम के थ्रू प्रोपागेट कर रही है तो वो खुद के साथ क्या ट्रैवल करती है, आपको पता है एनर्जी कैरी करती है, है ना।
इसका आंसर आप एनर्जी लिखेंगे, ठीक है। ट्वेल्थ क्वेश्चन क्या है, define particle velocity. Particle velocity क्या होता है, आपको पता ही है कि जब किसी भी मीडियम के थ्रू वेव प्रोपगेट करता है, है ना, तो वो मीडियम प्रोपगेट नहीं करता, लेकिन उसका जो पार्टिकल्स होता है वो अपने मीन पोजीशन पर क्या करता है, वाइब्रेट करने लगता है, है ना, ऑसिलेट करने लगता है। तो वही जो इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होता है किसी भी एक गिवन इंटरवल पर, ओके, या किसी भी एक गिवन इंस्टेंट ऑफ टाइम पर ऑसिलेटिंग पार्टिकल का जो वेलोसिटी होता है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, पार्टिकल वेलोसिटी। ओके, यहाँ पर लिखे हम लोग आंसर। ये आपका ट्वेल्थ क्वेश्चन था। आइए थर्टींथ क्वेश्चन इधर लिखे हम लोग। ओके, यहाँ पर क्वेश्चन लिए हैं कि why wave velocity is also called as phase velocity. देखिए थोड़ा इसको समझिएगा, होता क्या है कि जब आपका कोई भी एक किसी भी एक, अ, कह सकते हैं कोई डायरेक्शन की तरफ प्रोपगेट कर रहा होता है, चाहे वो ट्रांसवर्स वेव्स के फॉर्म में प्रोपगेट कर रहा हो, चाहे वो लॉन्गिट्यूडनल वेव्स के फॉर्म में प्रोपगेट कर रहा हो, होता क्या है कि देखिए जैसे अगर आप ट्रांसवर्स वेव की बात करें तो उसमें आपका कंप्रेशन, ओके, कंप्रेशन और रेरिफैक्शन या फिर लॉन्गिट्यूडनल, अ, माफ कीजिएगा, ट्रांसवर्स वेव में क्रिस्ट्स और ट्रफ होता है, ओके, और लॉन्गिट्यूडनल वेव्स में होता है कंप्रेशन और रेरिफैक्शन। ओके, तो अगर आपका ट्रांसवर्स वेव्स है तो हम लोग ये कह सकते हैं कि हमारा जो क्रिस्ट होता है और जो ट्रफ होता है वो वेव के वेलोसिटी से ही प्रोपगेट करता है। या फिर अगर हम लोग लॉन्गिट्यूडनल वेव की बात करें तो कंप्रेशन और रेरिफैक्शन जो होते हैं वो वेव के वेलोसिटी से ही प्रोपगेट कर रहे होते हैं, हम लोग ऐसा कह सकते हैं। इसलिए जो भी पार्टिकल्स होते हैं क्रिस्ट्स पर या फिर ट्रफ पर या फिर कंप्रेशंस या फिर रेयरफैक्शंस पर, वो सेम फेज में होते हैं। ओके, है ना, मतलब यह है कि जो फेज है पार्टिकल्स का वो भी वेव वेलोसिटी से मूव कर रहा है, इसकी वजह से हम लोग जो है वेव वेलोसिटी को फेज वेलोसिटी भी कहते हैं। Okay, when a wave travels in forward direction, crests and trough in the case of transverse wave और in the case of longitudinal waves travel along with wave velocity. Okay, since all the particles in crests or troughs are in same phase, we can say that the phase along the phase moves along with the wave velocity, therefore wave velocity is also called phase velocity. Okay, now यहाँ पर दो कैरेक्टरिस्टिक्स की बात की हम लोग, mention any two characteristics of wave motion. दो कैरेक्टरिस्टिक्स यहाँ पर हम लोगों ने मेंशन किया है। पहला क्या है, particles of the medium vibrate about their mean positions while wave travels forward. Wave आगे की तरफ जो है ट्रेवल करता है, लेकिन पार्टिकल्स जो है अपने ही मीन पोजीशन पर वाइब्रेट कर रहा होता है। ओके, और फिर यहाँ पर एक दूसरा पॉइंट हम लोग फेज के रिगार्डिंग लिखें। आगे का क्वेश्चन हम लोग लिए हैं define shock wave. Shock waves क्या होता है? देखिए आपको पता है कि जब कोई भी एक ऑब्जेक्ट है ना speed of sound in air से ज़्यादा के स्पीड से ट्रेवल करता है तो उसको हम लोग कहते हैं सुपरसोनिक। ओके, तो इस तरह का जो सुपरसोनिक ऑब्जेक्ट्स होता है वो अपने पीछे एक डिस्टर्बेंस छोड़ता है कोनिकल शेप का, जिसके पास एक इन, एक इनॉर्मस एनर्जी होता है। ओके, और ये कॉन्टिन्यूसली स्प्रेड करता है। तो ये जो डिस्टर्बेंस है कॉनिकल शेप का, यही जो है इसी को हम लोग क्या कहते हैं, शॉक वेव्स कहते हैं, ठीक है। इनॉर्मस एनर्जी होता है, ये चीज़ आप ऑब्जर्व कर सकते हैं जब आपके घर के ऊपर से कोई प्लेन क्रॉस करे, है ना, तो आप इस चीज़ को ऑब्जर्व कर सकते हैं, या फिर कहीं पर बॉम्ब ब्लास्ट हो रहा है, हुआ है, तो ये सारी चीज़ें आप ऑब्जर्व कर पाएंगे, ठीक है। आगे सिक्सटीन क्वेश्चन लिया हम लोगों ने, define transverse and longitudinal waves. Okay, basic question है, इसका आंसर आप खुद से भी लिख पाएंगे। सेवनटीन्थ क्वेश्चन है, write any two factors which does not affect speed of sound. Okay, देखो एक तो फ्रीक्वेंसी, अगर फ्रीक्वेंसी में कुछ बदलाव होता है तो वो साउंड जो है एयर में, है ना, उसको अफेक्ट नहीं करता। दूसरा एम्पलीट्यूड, एम्पलीट्यूड का भी किसी भी प्रकार का कोई इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। और अगर हम लोग एक और चीज़ इसमें मेंशन कर सकते हैं वो प्रेशर, अगर आपका टेम्परेचर कांस्टेंट है तो चेंज इन प्रेशर भी अफेक्ट नहीं करता है, है ना, स्पीड ऑफ साउंड को, ठीक है। नाउ एटीन्थ जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है, write two forms of plane progressive wave. दो फॉर्म्स हमें लिखना है प्लेन प्रोग्रेसिव वेव का, तो प्लेन प्रोग्रेसिव वेव आपका लॉन्गिट्यूडनल भी हो सकता है, ट्रांसवर्स भी हो सकता है, ठीक है। नाउ नाइनटीन्थ क्वेश्चन है, write formula of velocity of sound given by Laplace. देखो एक फॉर्मूला था जो न्यूटन ने दिया था, है ना, वो किस बेसिस पर दिया था कि जो प्रोपगेशन होता है साउंड का एयर में वो आइसोथर्मल होता है, इस बेसिस पर। लेकिन लाप्लास ने उसे करेक्ट, करेक्ट करके कहा कि नहीं, ऐसा नहीं होता, ये जो प्रोपगेशन होता है एयर में वो अडायबेटिक होता है, और उसके अकॉर्डिंग उन्होंने ये फॉर्मूला दिया v is equal to under root, है ना, okay, gamma P by rho, जहां पर ये जो गामा है आपका, है ना, ये C P by C V से इक्वल होता है, ठीक है ना। नाउ ट्वेंटियथ क्वेश्चन है, what is the nature of sound wave. Sound waves का क्या नेचर है, लॉन्गिट्यूडनल नेचर है, है ना, लॉन्गिट्यूडनल वेव है साउंड वेव्स, है ना, जो आपका कह सकते हो कि कंप्रेशंस और रेरिफैक्शंस के फॉर्म में प्रोपगेट करता है। ओके, और कभी-कभी हम लोग ऐसा भी कह पाएंगे कि सॉलिड्स में जो हमारा साउंड वेव्स है वो लॉन्गिट्यूडनल फॉर्म भी ले सकता है और ट्रांसवर्स फॉर्म भी ले सकता है। तो ये हमारा ट्वेंटियथ क्वेश्चन था। आइए ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है हमारे पास मेरे प्यारे व्यूअर्स, देखिए क्या है question, why is the wave propagating through a string called transverse. देखो स्ट्रिंग के थ्रू, जैसे आपको पता है ना, कोई स्ट्रिंग यहाँ टाइट के यहाँ से पकड़ के जोर से झटका देंगे तो इसमें ट्रांसवर्स वेव बनेगा। तो वही पूछ रहा है कि वेव जो स्ट्रिंग के थ्रू ट्रांस, स्ट्रिंग के थ्रू प्रोपगेट करता है वो ट्रांसवर्स वेव क्यों होता है। देखिए क्योंकि स्ट्रिंग का जो पार्टिकल्स है वो वेव के प्रोपगेशन के परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वाइब्रेट कर रहा होता है, इसलिए, है ना, it is called transverse because the particles of the string vibrate perpendicular to the direction of propagation, okay, which is along the string, है ना। चलिए ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन क्या लिए हैं, write the relation between phase difference and path difference. अगर आपको पता नहीं कि फेज डिफरेंस और पाथ डिफरेंस क्या होता है तो लिंक नीचे है डिस्क्रिप्शन में, आप एक बार जरूर से जरूर देख लें, ठीक है। सो ये एक रिलेशन है छोटा सा फेज डिफरेंस और पाथ डिफरेंस के बीच का, जहां पर ये टू पाई बाई लैम्डा जो है, है ना, इसे हम लोग प्रोपगेशन कांस्टेंट कहते हैं, ठीक है।
नाउ एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग लिए हैं कि can sound be heard at greater distances after rain. देखो होता क्या है ना मेरे प्यारे व्यूअर्स, अगर ड्राई, अगर ड्राई है, मतलब ड्राई एयर की बात करें, धूप है, एयर गर्म है, तो इसमें क्या होता है ना कि जो स्पीड होता है साउंड का वो कम होता है। तो हम लोग ऐसा कह सकते हैं कि साउंड कम डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। लेकिन रेन, जब बारिश हुआ है और बारिश के तुरंत बाद अगर हम लोग बात करें तो बारिश के तुरंत बाद जो आवाज़ होता है वो हमें ज़्यादा दूर तक सुन, मतलब हमारा जो आवाज़ है वो ज़्यादा दूर तक जा सकता है, क्योंकि जो एयर है ना, एयर में जो मॉइस्चर होता है उसके कारण क्या होता है आपका स्पीड ऑफ साउंड बढ़ जाता है। ओके, यहाँ पर थोड़ा डेंसिटी का भी कारण होता है। ओके, तो ये सारी चीज़ें हम लोगों ने फैक्टर्स में डिस्कस की थी जब हम लोगों ने देखा था कि जो स्पीड ऑफ साउंड है एयर में वो कैसे अफेक्ट होता है, तो ये सारी चीज़ें फैक्टर्स में हम लोग देखे थे। Yes, the reason is that sound travels faster in moist air than in dry air. This is greater the humidity in air. जितना ज़्यादा ह्यूमिडिटी होगा एयर में, higher will be the speed of sound. Due to this reason the sound travels faster and after rain and covers more distance, है ना। Now twenty fourth question क्या है, the quantity 2 pi by lambda is called as, इसको हम लोग प्रोपगेशन कांस्टेंट कहते हैं, ठीक है ना। वेव कांस्टेंट भी बहुत जगह पर इसका दिया रहता है, ठीक है नाम, ठीक है। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन क्या लिया है, name the essential properties of a medium to have a wave motion through it. देखो दो एसेंशियल प्रॉपर्टीज है, एक तो एक तो इनर्शिया और दूसरा इलास्टिसिटी, ठीक है ना। नाउ ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन क्या लिया है, explain why wave velocity is also called as phase velocity. देखो एक क्वेश्चन हम लोग इसके पहले भी लिए थे, तो ये क्वेश्चन यहाँ पर रिपीट हो गया है, ओके है ना, तो ये रिपीट हो गया ये क्वेश्चन। आइए ट्वेंटी सेवन्थ क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या है, what is the most fundamental property of a wave and why. देखो फ्रीक्वेंसी जो है वेव का मोस्ट फंडामेंटल प्रॉपर्टी है, क्योंकि वो जो है आपका मीडियम के नेचर पर डिपेंड नहीं करता है। ओके, जिसके थ्रू वेव पास कर रहा है, जिस मीडियम के थ्रू वेव पास कर रहा है उसके नेचर पर ये डिपेंड नहीं करता है। नाउ ट्वेंटी एट क्वेश्चन क्या है, what is the pressure equation of longitudinal wave. ये आपका pressure variation in longitudinal waves के लिए एक इक्वेशन है, P is equal to P naught cos omega t minus K x, ठीक है। ये ट्वेंटी एथ क्वेश्चन, ट्वेंटी सिक्स वाला रिपीट हो गया, हम लोग एक क्वेश्चन जो है बाद में ऐड कर देंगे इसमें, ठीक है। आइए ट्वेंटी नाइन्थ क्वेश्चन हम लोग लिए हैं कि explain how energy propagate in a progressive wave. देखिए किसी भी मीडियम के थ्रू जब, अ, जो हमारा प्रोग्रेसिव वेव है जब वो प्रोपगेट करता है तो वो क्या करता है, पार्टिकल्स को एनर्जी देता है, जिससे पार्टिकल सक्सेसिवली वाइब्रेट होने लगता है, है ना। फिर अलग-अलग पार्टिकल्स को इसी प्रकार से वो वाइब्रेट करता है, जिससे कि एक मीड एक पार्टिकल से दूसरे पार्टिकल जो है एनर्जी का ट्रांसफर होता है, है ना। इसी प्रकार से जो है एनर्जी प्रोपगेट करता है एक प्रोग्रेसिव वेव में, ठीक है। नाउ थर्टी जो क्वेश्चन है उसमें हम लोगों ने तीन क्वेश्चंस लिया है, ये तीनों क्वेश्चन आपको खुद से करना है, ठीक है। क्या है क्वेश्चंस, पहला है give Newton's formula of velocity of sound in air, आराम से आप देख पाएंगे, ठीक है। दूसरा क्या है, what is the formula of velocity of wave travelling along a string, है ना। वेव जो एक स्ट्रिंग के अलॉन्ग ट्रैवल कर रहा है, मतलब ट्रांसवर्स वेव बनता है स्ट्रिंग के अलॉन्ग, तो उसका आपको velocity of wave का यहाँ पर फॉर्मूला लिखना है। थर्ड क्या है, in which medium the sound wave travels faster, solids, liquids और गैस। ऐसे सॉलिड्स में प्रोपोगेट करता है, आपको रीजन खुद से बताना है, ठीक है। ये तीन क्वेश्चन आपके लिए। आइए यहाँ पर एक तीसरा क्वेश्चन हम लोग थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का लिए हैं कि use v is equal to under root gamma P by rho to explain the speed of sound in air increases with temperature. मतलब है कि अगर टेम्परेचर इंक्रीज करता है तो जो स्पीड ऑफ साउंड है एयर का वो भी इंक्रीज करता है। इसको एक्सप्लेन करना होगा हमें इस फॉर्मूला की मदद से। तो चलिए यहाँ पर हम लोग लिखे हैं v is equal to under root gamma P by rho, ठीक है, ये फॉर्मूला हमारे पास गिवन है। अब यहाँ हमें पता है कि जो गैस इक्वेशन होता है, है ना, for one mole of gas वो क्या होता है, P V is equal to R T. ऐसे गैस इक्वेशन होगा P V is equal to N R T, but यहाँ नंबर ऑफ मोल्स कितना है, वन, तो एन की जगह पर वन ले लिया है। अब देखो ये वी है वॉल्यूम, तो वॉल्यूम को हम लोग क्या लिख सकते हैं, मास बाई डेंसिटी लिख सकते हैं। ऐसे डेंसिटी क्या होता है, मास बाई वॉल्यूम, तो वॉल्यूम को क्या कर दिए, मास बाई डेंसिटी ले लिए, और यहाँ पर जो है हम लोग वी की जगह पर एम बाई रो पुट किए हैं is equal to R T. Now इस एम को इधर लिया और यहाँ पर क्या किए हैं, पी बाई रो रखे हैं इसके प्रकार का, और दोनों तरफ क्या किया हम लोग, अंडर रूट गामा मल्टीप्लाई किए, तो इस प्रकार से हमें देखने को मिल रहा है। अब चूंकि गाम under root gamma P by rho जो है ये वी से इक्वल है, तो इसको भी वी से इक्वल कर सकते हैं हम लोग, और इस फॉर्मूला के अकॉर्डिंग हम लोग ये कह सकते हैं कि वी जो है आपका क्या है, एब्सोल्यूट टेम्परेचर के स्क्वायर रूट पर डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो ये हम लोग कह सकते हैं कि अगर जो है टेम्परेचर बढ़ता है तो साउंड जो है वेलोसिटी जो है साउंड का वो इंक्रीज करेगा, ठीक है। थर्टी टू जो क्वेश्चन है, जो लास्ट क्वेश्चन है वो क्या है, what is the effect of increase of pressure on speed of sound in air. अगर एयर में जो साउंड है, ओके, उसका जो स्पीड है उस पर क्या इफेक्ट पड़ेगा अगर हम लोग प्रेशर को बढ़ा दें तो कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, ठीक है ना, प्रेशर का कोई इफेक्ट नहीं होता है स्पीड ऑफ साउंड में, ठीक है। अगर प्रेशर चेंज हो रहा है या बढ़ रहा है या घट रहा है उसका कोई इफेक्ट नहीं होता है, ठीक है। सो इस वीडियो में हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने टोटल थर्टी टू क्वेश्चंस देखा, ऐसे थर्टी वन कह सकते हैं क्योंकि एक क्वेश्चन यहाँ पर रिपीट हो गया था ट्वेंटी सिक्स में, तो थर्टी वन क्वेश्चन हम लोगों ने देखा, one mark questions, wave motion and velocity of waves के रिगार्डिंग। ओके, और भी वीडियोस आएंगे, अभी डिफरेंट डिफरेंट टॉपिक्स पर हम लोग 1 मार्क क्वेश्चंस लेंगे, ठीक है। तो चलिए अगली वीडियो में मिलते हैं आपसे।